नमस्कार दोस्तों, MP Mushroom में आप सभी का स्वागत है। आज मैं फिर से एक नई वीडियो लेके आई हूँ और सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन पर दबा दीजिए, क्योंकि जो वीडियो हम अब आगे देखने वाले हैं वो एक मेरे Oyster Mushroom की सीरीज़ की वीडियो है और मैं नहीं चाहती कि आप किसी भी डिटेल या किसी भी इंफॉर्मेशन को आप मिस करें। तो आज की जो टॉपिक है, जैसे आप देख सकते हो कि मैंने मेरे बोर्ड पे लिखा हुआ है एटोनॉमी ऑफ Oyster Mushroom, मतलब आज हम Oyster Mushroom के हर एक पार्ट के बारे में जानेंगे। ये वीडियो उनके लिए है जैसे जो काम शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं या मशरूम उगाने के बारे में सोच रहे हैं, तो उन्हें पता होना चाहिए कि मशरूम में कौन सा क्या पार्ट है और वो उस तरीके से मशरूम को समझ पाए जिससे उनको ग्रो करने में बड़ी आसानी हो। तो जैसे आप मेरे बोर्ड में देख रहे होगे, मैंने ये Oyster Mushroom बनाया हुआ है एंड इसे हम प्लेटोरस एनोन, एनोमस के नाम से जानते हैं। मतलब कॉमनली इसे बहुत सारे जगहों पे डिंगरी बोलते हैं और इसके बहुत सारे वैरायटीज़ हैं, जैसे फ्लोरिडा है, ट्री ऑयस्टर है, पर्ल ऑयस्टर है, येलो ऑयस्टर है, गोल्डन मशरूम है, किंग ऑयस्टर है। इस तरह के वैरायटी ऑफ Oyster Mushroom है। यहाँ पे हर मशरूम अलग होता है, पर उनके कुछ पार्ट्स जो हम कॉमन नेम जानते हैं वो सेम होता है। तो इसमें मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि कौन से पार्ट को क्या बोलते हैं। तो सबसे पहले हम जैसे बात करेंगे कैप का। तो Oyster Mushroom के जो ये फेदर्स होते हैं, ये जो हमारा पार्ट है, ये पार्ट है, इसे हम कैप बोलते हैं। कैप मतलब कि ये वो है जिसे हम खाते हैं, ठीक है। ये फ्लावर है जो Oyster Mushroom के cultivation में होता है जब आपकी फ्रूटिंग शुरू होगी। उसके बाद आता है स्पोर प्रिंट। अगर जब आपका मशरूम या जो आपके ये फ्लावर पेटल्स हैं, ये जब ओवर मैच्योर हो जाते हैं एंड ये जैसे चार पाँच दिन में मशरूम उग जाता है और ये ओवर मैच्योर्ड हो जाते हैं, तो ओवर मैच्योर्ड होने के बाद जो है इनमें से एक तरह का स्पोर रिलीज होता है, वाइट वाइट जैसा धुएँ जैसा निकलता है, तो उसे हम स्पोर प्रिंट बोलते हैं। उसे ही कलेक्ट करके हम जो है लैब में स्पॉन बना सकते हैं। फिर है गिल्स। अब ये जो लाइनिंग आप देख रहे हो यहाँ पे, ये जो लाइनिंग है आपको ऐसे धारी दिखते होंगे मशरूम पे, तो इन्हें हम गिल्स बोलते हैं, जिनके थ्रू ये सांस लेते हैं और एयर ऑफ एक्सचेंज करते हैं इन्हीं के थ्रू। अब बात करते हैं इस जगह की। ये जो जगह है इसे हम स्टेक बोलते हैं, जहाँ से ये बैग जिस जगह से निकलता है, ये फूल जिससे जुड़ा हुआ रहता है, उसे हम स्टेक बोलते हैं और इससे इसी जगह से हम इसे तोड़ते हैं।
अब है माइसीलियम, जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है हमारी वीडियो में, क्योंकि जब बैग रेडी करते हैं, हम बेड रेडी करते हैं, तो ये माइसीलियम जिसे हम आम भाषा में कवच बोलते हैं, जो पूरे बैग में कवर करता है और फिर हमारे मशरूम ग्रो करते हैं। तो यहाँ पे आपको माइसीलियम इसलिए क्योंकि ये बैग जिससे ये मशरूम निकलता है उस जगह पे ये माइसीलियम यहाँ पे होते हैं, वाइट वाइट से नेट की तरह फैलते हैं। तो इस वीडियो में आपने देखा डिफरेंट पार्ट ऑफ मशरूम। इसी तरह आप मेरे इस चैनल पे बने रहो और आगे मैं आपको और भी वीडियो दिखाऊंगी कि Oyster Mushroom के बारे में हम थोड़ा और इन डेप्थ नॉलेज लेंगे। तो मेरे साथ बने रहिए, stay tune. Thank you for watching.